Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
क्वेश्चन करा एक ग्राम सैंपल जो है KCl का उसको क्या किया हीट, ऐसा कंडीशन के किए कि इस जो डिकम्पोज हो जाए, किसके वो की नीचे रिएक्शन का दिया हुआ है कि इसके अंदर हम क्या किए हीट किए। तब बोल रहा है कि जो रिएक्शन है वह अगेन क्या हुआ फिर डिकम्पोज हुआ और इसको प्रोडक्ट में फॉर्म किया। तब बोल रहा है कि जो अमाउंट ऑफ O2 evolve होगा वह 145.8 ml at STP पे। तो हमें बोल रहा है कि परसेंटेज क्या परसेंटेज बाय वेट KClO4 का जो बच गया उसका निकालने के लिए, जो बच गया उसका निकालने के लिए। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि रिएक्शन देखेंगे। रिएक्शन के बाद हमारा क्या करेंगे, सबका मास निकालेंगे, वेट निकालेंगे। वेट निकालने के बाद हमें क्या पता चलेगा कितना अमाउंट बच गया और कितना यूज हुआ। तो सबसे पहले हम रिएक्शन देखते हैं, यानी क्या टू KClO_3 क्या फॉर्म किया, two K C L plus three O two, यानी हम इसको मॉलिकुलर वेट में लेते हैं तो टू फोर्टी फाइव ग्राम कितना फॉर्म किया, वन फोर्टी नाइन ग्राम और एक कितना ninety six gram. Molecular, molecular mass गुने मोल से मल्टीप्लाई कर दिए। अब हम देखते हैं कि एक और रिएक्शन क्या था, four KClO_3 reaction करके क्या बनाया, थ्री KClO4 और KCl। इसका भी वेट देख लेते हैं कैसे कैसे फॉर्म कर रहा है, यानी फोर नाइन्टी ग्राम जो हुआ वह कितना फॉर्म कर रहा है, four one five point five gram और seventy four point five gram. हमें निकालें इसलिए क्योंकि हमारे मोल जहाँ भी काम है मास का है मोल्स का वहाँ पर ये इजी हो जाए। तो हमें KClO3 का हमें नहीं दिया हुआ है कि कितना KCl है वो कन्वर्ट हुआ, KClO3 में कितना है KCl जो कन्वर्ट हो गया। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या लेते हैं कि एक्स ग्राम क्या है, एक्स ग्राम क्या है, KClO3 है, और जो KCl convert हुआ और O2 में वो किसको वन माइनस एक्स ग्राम ले लिए, एक्स ग्राम क्या लिए जो KCl, KCl और प्लस O2 में कन्वर्ट हुआ वो लिए। और उसके बाद हमें क्या कहता है कि जो वेट ऑफ O2 है वो हम यहाँ से निकाल चुके थे 96 ग्राम के एबव से, यानी हमें ऊपर वेट ऑफ O2 दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे ओवरऑल निकाल लेंगे। तो वेट ऑफ O2 कितना हो जाएगा, पहले तो अगर हमें वॉल्यूम दिया हुआ है कितना 32, यानी हमें 146.8 इंटू थर्टी टू एम एल दिया हुआ है, तो हमें लीटर में करना है, यानी 22.4 लीटर होता है, तो उसको हम क्या करेंगे मिलीलीटर में, क्योंकि 32 मिलीलीटर दिया है, तो 22400, यानी टोटल कैलकुलेट करने पे कितना है 0.2097 ग्राम। तो हमें एक्स कितना आ गया, एक्स कितना आ गया two forty five into zero point two zero nine seven upon ninety six X का मोलिकुलर मास जो ऊपर में लिए मतलब आया था थ्री मोल को मिला के zero point five three five two gram आ गया मेरा एक्स। तो हमें वेट ऑफ KCl हमें फोर निकालना है, तो वेट ऑफ KCl4 कितना हो जाएगा, हम ऊपर निकाल चुके थे weight, weight of KClO4 कितना हो जाएगा, 415.5 मास आया था into one minus x mole है डिवाइडेड बाई कितना 490। अगर कंफ्यूजन हो तो एक बार ऊपर चेक कर लीजिएगा। तो कैलकुलेट करने पे कितना है zero point three nine four one gram. तो हमें KClO4 का आ गया, हमें और क्या चाहिए, तो रेसिड्यू चाहिए, यानी टोटल हम मेरा वन था तो वन में से जितना वेट O2 बच गया होगा उतना वेट क्या होगा, वेट ऑफ रेसिड्यू। तो वेट ऑफ रेसिड्यू निकालते हैं, वेट ऑफ रेसिड्यू कितना होगा, one minus weight of O two, तो कितना होगा one minus one zero zero point two zero nine seven gram, यानी हमारा कितना बच गया, बच गया तो बच गया कितना zero point three zero nine one, one nine zero three gram. उसके बाद हमें क्या निकालना है, percentage of KCl residue। तो percentage of KCl residue लिखल तो percentage of KClO4 residue कितना हो जाएगा, zero point three nine four one into hundred divided by कितना हो जाएगा, one minus zero point two zero nine seven. इसको हम ऊपर लिख चुके हैं zero point one nine zero three, यानी कितना परसेंट आ जाएगा, forty nine point eight seven percent.